hello doston, कैसे हो? आज मैं बनाने जा रही हूँ lahsuni bhindi। ये खाने में बहुत ही मज़े की और बहुत झटपट बनने वाली रेसिपी है क्योंकि इसे बहुत कम मसाले लगते हैं। तो यहाँ पे हमने लिए है 400 ग्राम lady finger यानी कि भिंडी। इसे हमने दोनों तरफ से काटना है इस तरह से। अब इसे हमने ना मोटे ना छोटा साइज़ करना है, इसे मीडियम साइज़ में कट करना है। तो हमने यहाँ पे कर लिए है इस साइज़ के। अब हमने यहाँ पे एक पैन लिया है, उसमें हम 2 टेबलस्पून ऑयल इस्तेमाल करेंगे। 1 टीस्पून हमने ज़ीरा इस्तेमाल किया है। लहसुन हमने 6 से 7 लिए हैं, इसे हमने इस तरह से काटे हैं। Julian अदरक लिया है 1 इंच का, इसे हमें 1 मिनट तक भूनना है। यहाँ पे हमने एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है, इसे हमने इस तरह से लंबा लंबा काटा है। इसे हमने गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, इसे बस हमने 1 मिनट तक पिंक होने तक फ्राई करना है। 1 टीस्पून chilli flakes हमने लिया है। आपको अगर स्पाइसी चाहिए तो आप इसमें और थोड़ा ऐड कर सकते हो। यहाँ पे हमने एक टमाटो लिया है बड़े साइज़ का और इसे हमने इस तरह से बड़े-बड़े चंक्स में काटा है। हमने इन मसालों को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। यहाँ पे हमने 3 हरी मिर्च ली है, इसे हमने छोटे-छोटे पीसेस में काटा है। इसे भी हम अच्छे से फ्राई करेंगे। आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून नमक। इसे हमने अच्छे से भुनना है तकरीबन 2 से 3 मिनट तक। जब तक हमारा मसाला भुन रहा है, हम दूसरी तरफ में पैन लेके उसमें 1 टीस्पून ऑयल डाला है और यहाँ पे हमने एक प्याज लिया है, इसे हमने इस तरह से काटा है। प्याज को हमने बस थोड़ी देर ही फ्राई करना है। अब हमने इसमें जो कटी हुई भिंडी थी उसे हमें इसे ऐड किया है और तकरीबन हमें 1 मिनट तक इसे रोस्ट करना है इस तरह से, ताकि इसमें जो चिपचिपाहट होती है वो चली जाए। अब हमें 1 मिनट हो चुका है, हम इसे ग्रेवी में ऐड करेंगे हमारी सब्ज़ी को। इसे हमने तकरीबन मीडियम लो फ्लेम पे 5 से 8 मिनट तक पकाना है। हमारे 5 से 8 मिनट ऑलरेडी हो चुके हैं। इसे हमने बीच-बीच में बार-बार हिलाना है ताकि ये नीचे से लग ना जाए, क्योंकि हमने बहुत ही कम ऑयल का इस्तेमाल किया है। थोड़ा सा कोरिएंडर गार्निश कर सकते हैं। Thanks guys, thanks for watching. अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया।